से ये मांग करना चाहता हूं कि आर्मी रिक्रूटमेंट सेंटर को बनारस में जल्दी से जल्दी शुरू किया जाए।
जय हिंद एवरीवन। आज तक जितने भी भाई इंडियन आर्मी की तैयारी करते हैं, सिर्फ वही लोग आवाज उठा रहे थे कि इंडियन आर्मी की भर्ती कब कराई जाएगी और जब भी इंडियन आर्मी की भर्ती कराई जाएगी तो age me chhut मिलना चाहिए। और ये बात सिर्फ हम लोगों के बीच में ही रह जा रहा था, कहीं से भी कोई भाई आवाज उठा रहा था। लेकिन अभी प्रेजेंट टाइम में ये बात संसद भवन में भी चलने लगी है, ठीक है ना। और बड़े बड़े नेता लोग भी इस पर चर्चा करने लगे हैं। और उत्तर प्रदेश वाराणसी a.r.o के बारे में वो भर्ती दो हज़ार उन्नीस के बाद कराई नहीं गई थी, तो उसके बारे में भी कुछ कहा जा रहा है। और देखो, जब एक a.r.o की भर्ती चालू हो जाएगी ना, तो सभी a.r.o की भर्ती चालू हो जाएगी। ये वीडियो आप लोग खुद देख लो। और जितने भी भाई घर बैठे हो, अपना वर्कआउट चालू कर दो, अपना एक्सरसाइज चालू कर दो और अपना रनिंग चालू कर दो, क्योंकि जब तक हम लोगों के बीच में था तब तक हम लोगों के बीच में था, लेकिन अब नेताओं के बीच में आ गई है, ठीक है ना। तो अब चुनाव भी आने वाला है, हो सकता है भर्ती करा देंगे सब। ये वीडियो आप लोग।
के हजारों लड़के ऐसे हैं, गरीब बच्चे हैं, जो कि देश की रक्षा करना चाहते हैं, सेवा करना चाहते हैं और इसी के साथ अपना भविष्य भी संवारना चाहते हैं।
Yes.
तो कोरोना की वजह से ये आर्मी रिक्रूटमेंट सेंटर बंद हो गया।
Shyam Singh Yadav ji.
धन्यवाद अध्यक्ष जी। वैसे तो मैं सिराजे हिंद जौनपुर से आता हूं, लेकिन यहाँ पर मैं जौनपुर के आसपास मिर्जापुर, बनारस, गाजीपुर, आजमगढ़, सुल्तानपुर, प्रतापगढ़, क्या तमाम पूर्वांचल की बात करना चाहूँगा।
See,
सन दो हज़ार
only, only, please, only the written statement will be come on record.
Yes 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 आपने दूसरों को इतना अध्यक्ष जी टाइम दिया है, मुझे भी दो ही मिनट दीजिए।
No, no, it's समय का मामला नहीं है,
हाँ नहीं ठीक है, मैं मैं
रिकॉर्ड में माना only the text.
वही वही चीज वही चीज मैं बोल रहा हूँ जो लिखा है मैंने, उससे भी छोटा बोलूंगा अध्यक्ष जी, जितना लिखा है मैं उससे भी छोटा बोलूंगा। सन दो हज़ार उन्नीस से पहले बनारस में आर्मी रिक्रूटमेंट सेंटर होता था, जो कि कोरोना की वजह से बंद हो गया। मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूं कि हमारे जनपद के और तमाम जनपदों के आसपास के हजारों लड़के ऐसे हैं, गरीब बच्चे हैं, जो कि देश की रक्षा करना चाहते हैं, सेवा करना चाहते हैं और इसी के साथ अपना भविष्य भी संवारना चाहते हैं।
Yes.
तो कोरोना की वजह से ये आर्मी रिक्रूटमेंट सेंटर बंद हो गया। पहले बच्चों की रिक्रूटमेंट की एज जो अठारह से इक्कीस साल हुआ करती थी, तो इससे उन उन तमाम बच्चों का सपना दूभर हो गया है, टूट गया है, जिनकी उम्र इक्कीस साल से ज़्यादा हो गई है।
Thank.
तो मैं यहाँ पर केवल एक मिनट आपके माध्यम से ये मांग करना चाहता हूँ कि आर्मी रिक्रूटमेंट सेंटर को बनारस में जल्दी से जल्दी शुरू किया जाए और उनकी एज, जिन लड़कों की एज दो साल बंद होने की वजह से इक्कीस साल से ज़्यादा हो गए, दो साल उनको एज में रियायत भी दी जाए, नहीं तो।
अच्छा।
सर को मैं दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा जो युवाओं के दर्द को समझ रहे हैं। और जितने भी भाई ओवर एज हो गए हैं उनके लिए भी ये बात किया है कि उन लोगों को दो साल का age me chhut मिलना चाहिए और उत्तर प्रदेश वाराणसी a.r.o की भर्ती जल्द से जल्द कराई जानी चाहिए, ऐसा इन्होंने बोला है। तो इनको दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा। और जितने भी भाई घर बैठे हो, देखो यार अभी तक तो ये बात सिर्फ हम लोगों के बीच में थी, लेकिन अब ये बात सभी लोगों के कानों तक पहुंच गया है भाई। अभी तक जो युवा तैयारी करते थे वही लोग सिर्फ परेशान थे, लेकिन ये चर्चा अब सभी लोगों में होने लगी है। और इनको मैं सभी युवाओं के तरफ से दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा जो युवाओं के दर्द को समझ रहे हैं। तो भाई अपना तैयारी भी जारी।